नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल मस्ती चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में एक ऐसा स्मार्टफोन लेके आया हूं जो जब लॉन्च हुआ था तो उसकी प्राइस थी 16-17 हज़ार रुपये, लेकिन आज के टाइम मात्र 13,000 रुपये में आप इस बेहतरीन स्मार्टफोन को परचेज कर सकते हैं। तो ये हमारे पास है पोको की X series का बेहतरीन 5G smartphone जिसका नाम है Poco X6 Neo 5G। इसकी करेंगे आज हम unboxing, नजर डालेंगे basic features, look, design, camera पर देखेंगे कैसा रहता है ये स्मार्टफोन आपके लिए। तो आप इसे Amazon और Flipkart से परचेज कर सकते हैं। प्राइस आपको दिखाएगा 13,999 रुपये, लेकिन बैंक ऑफर यूज करते हो तो आपको ये स्मार्टफोन 13,000 रुपये में मिल जाएगा। और अभी कुछ दिन बाद BBD और ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल आने वाली है, उसमें इनका प्राइस और भी ज्यादा ड्रॉप हो जाएगा। तो ब्लैक कलर का ये बॉक्स आता है जिस पर येलो कलर के फॉन्ट में सारी डिटेल्स को मेंशन किया है। मोबाइल का डिजाइन बॉक्स पर कहीं भी देखने को नहीं मिलता है। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स जैसे कि आपको इसमें 120 हर्ट्ज की AMOLED display दी गई है फुल HD+। इसके अलावा 108 मेगापिक्सल का main primary camera, powerful MediaTek का आपको चिपसेट दिया गया है। बहुत ही स्लिम ये स्मार्टफोन है, IP54 की रेटिंग मिली हुई है, डॉल्बी एटम्स का सपोर्ट भी मिल जाता है। ये हमारे पास है 8GB 128GB variant. चलिए फटाफट से इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। और जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं, सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिस पर पोको की ब्रांडिंग, इस बॉक्स के पीछे की साइड सिम इजेक्टर पिन, अंदर quick start guide, user manual. Cover आपको इसमें ब्लैक कलर का दिया गया है। नॉर्मली आपने देखा होगा एक ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का कवर मिलता है जो कि बहुत जल्दी येलो कलर के हो जाते हैं और फेंकने पड़ते हैं, लेकिन ये कवर बहुत लंबे टाइम तक चलेगा। बहुत ही सॉफ्ट और सिलिकॉन का कवर है। इसके बाद स्मार्टफोन इसे निकाल के रखते हैं फिलहाल साइड, और अंदर देखने पर हमें चार्जर अडेप्टर और USB cable नजर आती है। ये जो चार्जर है दोस्तों 33 वॉट का फास्ट चार्जर जो कि मोबाइल को आधे घंटे में 50% तक चार्ज कर लेता है। USB cable type A to type C, length और क्वालिटी बढ़िया मिल जाती है। आते हैं स्मार्टफोन पर, करते हैं इसे पैकिंग से आजाद। ये निकल के आ गया स्मार्टफोन का फ्रंट साइड का look. In hand feel smartphone हाथ में बहुत कंफर्टेबल, इसे आप आसानी से हाथ में कैरी कर सकते हैं। नहीं तो आपने देखा होगा बड़े बड़े साइज के स्मार्टफोन आ रहे हैं, लेकिन ये बहुत छोटे साइज का है। और ऊपर से आपको इसमें पंच होल डिस्प्ले मिलती है, एक प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड लगा हुआ है। बहुत ही स्लिम स्मार्टफोन और इसका जो बैक पैनल है बिल्कुल फ्लैट दिया गया है, जहां प्लास्टिक पॉलीकार्बोनेट बॉडी मिलती है दोस्तों। बैक पैनल में लाइट रिफ्लेक्शन भी काफी बढ़िया देखने को मिल जाता है और जो कैमरा मॉड्यूल है काफी बढ़िया बनाया गया है। पूरा फ्रेम स्क्वायर टाइप में आपको देखने को मिल रहा होगा, जहां पर आपको दो बराबर साइज के लेंस नजर आ रहे होंगे। लेंस काफी ज्यादा उठे हुए हैं। तो यहां आपको मेन प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का दिया गया है और 2 मेगापिक्सल का आपको इसमें डेप्थ सेंसर कैमरा मिलता है दोस्तों। खास इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी ऐड किया जाता और बेटर होता है ये स्मार्टफोन। मोबाइल के चारों कॉर्नर राउंडेड, साइड फ्रेम बिल्कुल फ्लैट, और राइट साइड में पावर ऑन की, यही फिंगरप्रिंट सेंसर और वॉल्यूम रॉकर्स। ऊपर की side secondary mic noise cancellation के लिए, IR blaster remote control के लिए, 3.5 mm का ऑडियो जैक, गाना सुनने के लिए लीड लगा के। लेफ्ट साइड में आपको मिलती है सिम ट्रे हाइब्रिड स्लॉट वाली और बॉटम साइड में आपको प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर। चलिए मोबाइल को फटाफट से इंस्टॉल करना शुरू करते हैं। जैसी आपकी नज़र डिस्प्ले पे जाती है दोस्तों तो बिल्कुल बेजललेस डिस्प्ले इस बजट रेंज के अंदर आपको मिल रही है पोको की ओर से। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सारे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद फाइनली हमारा स्मार्टफोन फुली इंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ जो ब्राइटनेस है इसे हम 100% कर लेते हैं तो दोस्तों 1000 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है इस स्मार्टफोन में। आउटडोर हो या इंडोर हो, फोन का यूज इजीली कहीं पर भी कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्प्ले के कलर्स काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। इसके अलावा यूज़र इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही फोन में मौजूद सारे के सारे एप्लीकेशन हमें यहाँ पर नज़र आ जाते हैं, लेकिन कई सारे bloatware application, pre install games, pre install application भरी पड़ी हैं स्मार्टफोन में। चाहो तो आप इन्हें अनइंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों, करना भी चाहिए, नहीं तो ये बैकग्राउंड में रन करती हैं, नोटिफिकेशन भेज के आपको ही तंग करती हैं। इसके अलावा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, टच बहुत ही स्मूथ और फास्ट मिल जाता है दोस्तों। गेमिंग के लिए एक बढ़िया रिफ्रेश रेट इस बजट रेंज के अंदर आपको मिल रहा है। 6.67 इंच की full HD plus AMOLED display आपको इसमें मिलती है, जिसका aspect ratio 20:9, screen resolution 1080 × 2400 pixel, pixel density 395 ppi की मिलती है। स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 93.3% का आपको इसमें मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसकी हाइट है 161.11 मिलीमीटर, विड्थ है इसकी 74.95 मिलीमीटर और वेट है इसका 175 ग्राम। 5000 mAh की बैटरी इस फोन के अंदर लगी हुई है। IP54 की रेटिंग मिली है इस स्मार्टफोन को। डस्ट प्रूफ है प्लस स्प्लैश प्रूफ है ये स्मार्टफोन। अब दोस्तों इसकी सेटिंग पे नजर डालते हैं। सेटिंग को ओपन करते ही अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा आपको नजर आएगा, बिल्कुल Redmi जैसा ही इंटरफेस है दोस्तों, क्योंकि Redmi का ही सब ब्रांड है। सबसे ऊपर अबाउट फोन सेक्शन, इसे ओपन करें तो यहाँ हमें मिलता है MIUI, जिसका वर्जन है 14.0.5, device name model name mention है। 128 GB का स्टोरेज, जिसमें से 28 GB के अराउंड तो ऑलरेडी यूज हो रखा है, बाकी हमें फ्री मिल जाता है। और आप चाहो तो एक्सपेंडेबल मेमोरी को 1 टेराबाइट भी बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा एंड्रॉयड 13 पे रन कर रहा है अभी ये स्मार्टफोन, हालांकि अपडेट भी आ चुका है 14 का। अभी हमने ये नया स्मार्टफोन यूज़ किया है, कुछ दिन बाद इसमें भी 14 का अपडेट आ जाएगा। सिक्योरिटी अपडेट तो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। इसके अलावा डिटेल में चलते हैं तो 8 GB RAM plus 4 GB virtual RAM, 2.40 gigahertz का ऑक्टा कोर प्रोसेसर इस फोन में दिया गया है और चिपसेट MediaTek Dimensity 6080 का मिलता है, जो बेस्ड है 6 nm के फैब्रिकेशन पर। माली G57 के ग्राफिक और 4,42,000 के अराउंड इसका अंततः स्कोर चले जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ storage type UFS 2.2, RAM type LPDDR4X का दिया गया है। अब एक छोटी सी नज़र कैमरा पे डालें, जो भी परमिशन मांगे अलाउ कर दीजिए। कैमरा बहुत ही कलरफुल आपको मिल जाता है, 10x का जूम सपोर्ट भी आपको इसमें मिल जाता है और 10x में भी आपको काफ़ी अच्छी क्लैरिटी इमेज में देखने को मिलती है। नहीं तो आपने देखा होगा फुल जूम में काफ़ी ज़्यादा इमेज फट जाती है और कलर की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा घट जाती है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स 108 मेगापिक्सल को अलग से इनेबल कर सकते हैं। वीडियो मोड में आप कर पाओगे इससे 1080p, 720p में फुल HD और HD में रिकॉर्डिंग, लेकिन 30 FPS का सपोर्ट ही मिलेगा। पोर्ट्रेट मोड, नाइट मोड और मोड सेटिंग में आपको pro, short video, panorama, slow motion, time lapse, AI watermark जैसे ऑप्शन दिए गए हैं। फ्रंट सेल्फी कैमरा भी आपको इसका बहुत बढ़िया मिल जाता है जो है 16 मेगापिक्सल का, और कलरफुल सेल्फी कैमरा आपको मिलता है। अगर फ्रंट कैमरा से वीडियो भी शूट करते हो बहुत बढ़िया क्लैरिटी के साथ वीडियो इससे शूट हो जाती है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये स्मार्टफोन 13,000 रुपये में अगर आपको मिलता है तो खरीदने लायक है दोस्तों। कई स्मार्टफोन से काफ़ी बेटर ये स्मार्टफोन है, सारे फीचर्स आपको अच्छे मिल जाते हैं, डिस्प्ले क्लैरिटी है काफ़ी अच्छी है, साथ ही बिल्कुल बेजललेस डिस्प्ले मिलती है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, फास्ट चार्जर मिल जाता है। तो देखा जाए तो फोन खरीदने लायक है दोस्तों। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा आपको ये स्मार्टफोन इस बजट रेंज के अंदर, क्या आप इसे परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मिलता है अगली वीडियो में अगली अनबॉक्सिंग के साथ। तब तक दोस्तों अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है आपने तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा।